Hello friends, welcome to my art channel. Screen पे आप पेपर पे बहते हुए रंगों के प्रिंट्स को देख सकते हैं। सो, कोई भी टैलेंट को आपको पॉलिश करने के लिए उसके प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। सो, इसी प्रैक्टिस की सीरीज़ में आज मैंने paper marbling किया है। ये पूरी तरीके से एक्सपेरिमेंटल होता है, इसके प्रिंट्स एक्सपेरिमेंटल होते हैं, कोई प्री डिसाइडेड नहीं होता है। तो इसको करने के लिए हमें बहुत ही लिमिटेड मटेरियल की ज़रूरत होती है। So let's discuss about the material. So I have taken a limited colours, two और थ्री शेड्स। मैंने निपॉन के और बर्जर के पेंट्स लिए। ये नॉर्मल जो वॉल के पेंट्स होते हैं वही पेंट्स हैं। मैंने छोटे छोटे डब्बे रखे हुए हैं। उसके साथ मैंने कुछ स्टिक्स रखी है कलर को स्टर करने के लिए, क्योंकि ऑयल पेंट में ऑयल का पार्ट ऊपर होता है, थोड़े से हार्ड पार्टिकल्स नीचे रह जाते हैं, या आप कोई और टूल ले सकते हैं। इसके साथ पेपर प्रिंट के लिए एक हार्डबोर्ड पेपर और हार्डबोर्ड लिया है। एक बड़ा सा टब लेंगे जिसे हम हाफ या थ्री फोर्थ पानी फुल फिल करेंगे। आप कोई भी tap water, normal cold water ले सकते हैं। कलर को जब पेंट के डब्बों को खोलेंगे हम उसको स्टिक से अच्छे से स्टर करेंगे, क्योंकि अदरवाइज़ ऑयल ऊपर ही रह जाएगा। सो, ये मैंने कलर खोल दिए। मैंने ऑरेंज, ग्रीन एंड ब्लू लिया है। उसको इस तरीके से आप अच्छे से स्टर कर लें एक बार जब भी यूज़ करें। सबसे पहले टब में मैंने ग्रीन कलर के ड्रॉपलेट डाले हैं। आपको एक ही जगह पर बहुत सारा कलर नहीं डालना है, बिखेरते हुए इस तरीके से कलर डालना है। और ये ऑयल पेंट है तो ये पानी पर फ्लोट ही करेंगे, तो इसको फैलने देंगे। अब मैंने इसके साथ डबल शेड लिया है, मैंने इसके साथ ऑरेंज भी लिया है। आप सिंगल टोन में पहला ट्राई भी कर सकते हैं। मैंने ऑरेंज कलर लिया है। ये सबसे ईजीएस्ट मेथड है, इसमें कोई टेक्सचर नहीं देना है, अपने आप ही ये कलर फैलेंगे। हम इस तरीके से कार्डबोर्ड, हार्डबोर्ड लेंगे और उसको इस हवा देंगे ताकि जो कलर एक साथ ड्रॉपलेट में गिरे वो पानी में ऑयल की तरह फैलेंगे। आप देख सकते हैं जैसे ऑरेंज के ड्रॉपलेट कैसे वो स्प्रेड हो रहे हैं पानी की सरफेस पे, क्योंकि ऑयल कलर्स है पानी के ऊपर ही टॉप पे रहेंगे। और इस तरीके से आपको जब तक कोई डिज़ायर टेक्सचर नहीं मिलता उसको आप हवा दीजिए। या आप स्टिक की मदद से आप इसको हल्का सा इधर उधर ड्रॉपलेट को रिमूव करना चाहते हैं या कोई अनवांटेड चीज़ को हटाना चाहते हैं तो कोई भी लकड़ी से आप कर सकते हैं। जहाँ कलर ज़्यादा इकट्ठा हो गया है उसे आप अलग डायरेक्शन में उसको हवा दीजिए ताकि वो कलर सेंटर की तरफ आ जाए। अब हम पेपर लेंगे। पेपर कोई भी आप ले सकते हैं, handmade paper, hard paper, whatever you want. अब धीरे धीरे से मैंने पेपर को रखा है, डैप डैप करेंगे। आप देख सकते हैं पेपर ने ऑयल एब्जॉर्व किया है। अब एक साइड से आपको पेपर को आ, लिफ्ट करना है, जैसे वीडियो में बता रही हूँ आपको इस तरीके से लिफ्ट करना है।
Amazing. Can you see the flowing colors? It's such a beautiful effect came out. इस तरीके से आप कहीं भी ड्राई कर सकते हैं। ये वायर रॉड है, वायर है, इसके ऊपर मैंने पेपर क्लिप लगा दी है, इसको सुखाने के लिए रख दीजिए। इसके बाद के आप इफेक्ट देखिए कितने सुंदर आपको ये कलर्स लग रहे हैं। ये है Marbling पेपर। सो इसका यूज़ आप बहुत जगह कर सकते हो। आप एनवेलप्स बना सकते हैं, बहुत सारी क्रिएटिविटी कर सकते हैं। अब हम एक और पेपर को मार्बल करेंगे क्योंकि अभी भी हमारे टब में काफ़ी कलर इंक बची हुई है। इसका और भी मेथड होते हैं paper marbling के, मैं कभी और आपको नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर कभी डिस्कस करूँगी। ये देखिए बहुत सुंदर टेक्सचर आ रहे हैं। मैंने आपको पहले भी कहा था ये बहुत ही एक्सपेरिमेंटल होता है, इसके लिए कोई प्री डिसाइडेड डिज़ाइन या ड्राइंग्स नहीं होती हैं। आपका कलर पानी में किस तरीके से बह रहा है वो प्रिंट आपके पेपर पे आ जाता है, ऑयल एब्जॉर्व कर लेता है कर लेता है पेपर और पानी ड्राई हो जाता है, तो वो कलर जो है वो प्रिंट हो जाते हैं हमारे। बहुत सुंदर शेड्स बने। आप दो कलर का, सिंगल टोन का या मल्टी कलर का यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ बात करते हैं टब में बची हुई इंक को या कलर को कैसे क्लीन करना है। यहाँ मैंने रफ़ यूज्ड पेपर लिए हैं जो आ, जो हम फेंक देते हैं पेपर, वो यूज़ लिए, या आप न्यूज़ पेपर भी ले सकते हैं। इसी तरीके से सरफेस से मैंने कलर लिफ्ट किया है, इससे आपका पानी बिल्कुल साफ़ हो जाएगा रीयूज़ करने के लिए। आप दूसरी इंक या दूसरा कोई कलर शेड डालना चाहते हैं तो वो भी क्लीन हो जाएगा, पानी बिल्कुल वेस्ट नहीं होगा। मैं एक या दो बार ऐसे रिपीट कीजिए तो बिल्कुल पानी आपका क्रिस्टल क्लीन हो जाएगा। अब उस पानी को आप कहीं भी रीयूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मेरे हाथों में कलर लगा है।